हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SSC CGL के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सेशन में। आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो है हमारा 19 जुलाई का चौथा शिफ्ट और ये 19 जुलाई का लास्ट शिफ्ट है, फोर्थ शिफ्ट, क्योंकि एक दिन में जो SSC Tier- 1 का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था उसमें चार शिफ्ट में एग्ज़ाम कराए गए थे और आज हम 19 जुलाई का चौथा शिफ्ट डिस्कस कर रहे हैं। तो हम जानेंगे इस चौथे शिफ्ट के उस 25 Questions को जो आपके जीएस के सेक्शन में, जनरल अवेयरनेस के सेक्शन में पूछे गए थे। उन क्वेश्चन का करेंगे आज डिटेल में आप सबके साथ आंसर्स शेयर करेंगे। और यदि किसी को भी डाउट हो तो साथ के साथ वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकता है। अदरवाइज अगर आप किसी Questions के आंसर्स जान रहे हैं तो उन्हें कमेंट ज़रूर कीजिए साथ के साथ। अदरवाइज़ आप इनके आंसर्स को नोट करके रख लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, खासकर उन स्टूडेंट के लिए जो SSC के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। क्योंकि SSC जो Questions पूछता है वो मोस्टली जो SSC के एग्जाम्स होते हैं उनमें वो PYQ previous year questions से रिलेट करके पूछता है और उन्हीं Questions को कई बार पूछ लेता है। हर सेट में कम से कम 5 से 10 क्वेश्चन जो होते हैं वो पुराने सेट से पूछे जाते हैं, तो इसीलिए ये सेट आपके लिए हो जाता है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट। तो देखते हैं हम हमारे आज के सेशन का सबसे पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है आपको यहाँ हम समझाते हैं। भाई देखें, यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना की जो घोषणा की गई थी वो किस वर्ष के केंद्रीय बजट में की गई थी? पीएम आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना ये जो अनाउंस की गई थी वो ध्यान रखना, अगर हम बात करें तो बेसिकली 2021 और 22 के वित्त वर्ष यानी फाइनेंसिंग ईयर में अनाउंस की गई थी। जो हमारा 2021 और 22 का फाइनेंसिंग ईयर था ये तब अनाउंस की गई थी। साथ ही साथ यहाँ पे इसके लिए जो बजट पास किया गया था वो 64 करोड़ रुपए का बजट पास किया गया था। 64 करोड़ रुपीस का बजट पास किया गया था फॉर 6 ईयर, 6 साल के लिए इस बजट को पास किया गया था। साथ ही साथ यहाँ पे 3382 जो ब्लॉक्स हैं, 3382 जो ब्लॉक हैं उनमें प्रयोगशाला बनाने की बात की गई थी इसी योजना के तहत। 3382 जो ब्लॉक हैं उनमें स्वास्थ्य प्रयोगशाला, प्रयोगशाला बनाने की घोषणा की गई थी। स्वास्थ्य प्रयोगशाला बनाने की घोषणा की गई थी और ये सब 2021 और 22 के यूनियन बजट में निर्मला सीतारमन फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा अनाउंस किया गया था। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन और हमने देखा इस पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर डी। अब देखेंगे हम हमारे दूसरे क्वेश्चन को और ये जो दूसरा क्वेश्चन है सेकंड क्वेश्चन, इसमें हमसे क्या पूछा गया है, आप इस क्वेश्चन को रीड करें और कोशिश करें इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करने की, अगर आपने इस क्वेश्चन को पढ़ा हुआ है पहले। ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, कई बार डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछा जा चुका है। भाई मैंने इससे पहले SSC MTS PYQ discuss किया था और उसमें हमने इन Questions को समझा था और उस एमटीएस के सेशन में ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखें यहाँ क्या पूछा गया है, ओलंपिक खेलों के प्रथम शीतकालीन संस्कृत का आयोजन किस वर्ष किया गया था। भाई मैं अगर ओलंपिक की बात करूं तो आप ध्यान रखना, ये जो ओलंपिक गेम्स है, सबसे पहला जो ओलंपिक गेम खेला गया था वो 1896 में खेला गया था, ग्रीक यानी एथेंस में, एथेंस ग्रीक में। उसके बाद यदि हम बात करें, सबसे पहला विंटर ओलंपिक 1924 में खेला गया था, 1924 में खेला गया था, 1924 में खेला गया था। ये था विंटर ओलंपिक, विंटर ओलंपिक। और ये जो गेम होता था इसे हम बोलते थे समर ओलंपिक, समर ओलंपिक, ठीक है। और ये जो विंटर ओलंपिक खेला गया ये कहाँ खेला गया था? ये खेला गया था फ्रांस में, फ्रांस में। एज इट इज अगर आपसे वो एक और क्वेश्चन पूछ ले कि फर्स्ट पैरा ओलंपिक कहाँ खेला गया था, तो ध्यान रखना 1960 में फर्स्ट पैरा ओलंपिक ये खेला गया। और ये कहाँ पे खेला गया ध्यान रखना, तो जो पहला पैरा ओलंपिक खेला गया ये खेला गया था फर्स्ट पैरालंपिक, ये खेला गया था कहाँ पे, तो रोम इटली में, रोम यानी इटली में, इटली में। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 1924। और जो वो फैक्ट हमने लिखे हैं आप इन फैक्ट को पॉज करके वीडियो को नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये Questions है एक और हमने इसमें कई सारे Questions डिफाइन कर दिए हैं। अगर आपसे वो पूछ ले कि सबसे पहला ओलंपिक कहाँ खेला गया था, तो एथेंस में खेला गया था।
कब? तो 1896 में। और यदि आपसे पूछ ले सबसे पहला विंटर ओलंपिक कब खेला गया तो 1924 में। कहाँ खेला गया था? तो फ्रांस में खेला गया था। और यदि आपसे अगर वो पूछ ले पहला पैरा ओलंपिक कब खेला गया था तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? रोम यानी इटली में। कब? तो 1960 में, 1960 में पहला पैरा ओलंपिक गेम्स खेला गया था। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चंस दूसरा था और इसका आंसर है पहला यानी ए। अब हम देखते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन को, तीसरे क्वेश्चन को, और इसमें जानने की कोशिश करते हैं क्या पूछा गया है इस थर्ड क्वेश्चन में, तीसरे क्वेश्चन में। इसमें आपसे पूछा गया है 19908 में, 1908 में, 1908 में basically dash and Prafulla Chaki threw bomb at carriage that was the occupied they believed by Kingsford, the <coughs> unpopular जज ऑफ मुजफ्फरनगर। 1908 में डैश और प्रफुल्ल वो कौन थे और जिनके साथ प्रफुल्ल चाकी ने एक गाड़ी पर बम फेंका जिसमें उनका मानना था कि मुजफ्फरपुर के अलोकप्रिय न्यायाधीश किंग्सफोर्ड थे। तो आप ध्यान रखना, किंग्सफोर्ड की जान लेने के लिए एक बम फेंका गया किनके द्वारा? तो ध्यान रखना इसका आंसर हो जाएगा सी, खुदीराम के द्वारा। खुदीराम बोस जो कि बंगाल में पैदा हुए थे और बिहार के मुजफ्फरनगर में खुदीराम बोस और इनके साथ कौन थे? प्रफुल्ला चक्की। और इस प्रफुल्ला चक्की की बात की जाए तो इन्होंने वहां के एक न्यायाधीश के ऊपर 1908 में बम फेंककर उसकी हत्या करने की कोशिश की, जहां पे दो बेगुनाह की मृत्यु हो गई। और साथ ही साथ यदि हम बात करें तो जो ये प्रफुल्ल हैं, प्रफुल्ल, इन्होंने अपनी खुद की हत्या कर ली गोली मारकर, गोली मारकर खुद की हत्या कर ली, ध्यान रखना, गोली मारकर। और ये जो खुदीराम बोस थे, खुदीराम बोस, खुदीराम बोस, इन्हें फांसी दे दी गई, इन्हें फांसी दे दी गई। तो खुदीराम बोस अगर हम समझें तो इन्होंने मुजफ्फरनगर में एक अलोकप्रिय न्यायाधीश के ऊपर बम फेंका, जिसकी वजह से इन्हें फांसी की सजा दे दी गई, ध्यान रखना। तो ये थे वो दो लोग जिन्होंने नाइन जीरो, 1908 के मुजफ्फरनगर हादसे के लिए जाने जाते हैं। फिलहाल इस तीसरे क्वेश्चन का आंसर था ऑप्शन नंबर सी। आप इसे नोट करके रख लीजिएगा, इस स्टोरी को याद रखिएगा, इससे रिलेटेड Questions बने तो आप आसानी से उनके आंसर्स कर सको। अब देखते हैं हम हमारे फोर्थ क्वेश्चन को, चौथे क्वेश्चन को। यहाँ पे आपसे पूछा गया है पेप्रोलिन भाई ये जो पेप्रोलिन है ना, एक पॉइजन का काम करता है पेप्रोनिल। ये जो पेप्रोनिल है, यदि हम इस पेप्रोनिल के अलावा इथाइल एक्केट और बायरालेडाइड, बट्राइलेडेड और nitrate and some common adult used in, तो बेसिकली ध्यान रखना पेप्रोनिल, एथिल एसीटेट, ब्यूटीरालिहाइड्रेट और नाइट्रेट कुछ ऐसे सामान्य अपमिश्रक हैं जिनका उपयोग मिलावट के लिए किया जाता है। किसकी मिलावट के लिए? आइसक्रीम में मिलावट के लिए किया जाता है। और यदि इसका मिलावट किया जाए और इसे खाने से, इसे खाने से जो हमारी आंत है, हमारी किडनी है, हमारे हार्ट से वो डैमेज हो सकते हैं। ध्यान रखना, अगर हम बात करें लंग्स, किडनी और हार्ट की, लंग्स, किडनी एंड हार्ट की, तो ये डैमेज हो सकते हैं और इनसे संबंधित डिजीज, बीमारियां उत्पन्न हो सकती हैं। तो आप ध्यान रखिएगा, ये वो एक पॉइजन है जो इनके साथ मिलावट करके बनाया जाता है। बेसिकली आइसक्रीम में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तीसरे क्वेश्चन का आंसर, चौथे क्वेश्चन का आंसर था सी। अब हम देखेंगे हमारे फिफ्थ यानी पांचवें क्वेश्चन को। तो भाई देखें इस पांचवें क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया था, which pioneer scientist used radio waves to transmit signal over distance of several kilometres in the 1890। निम्नलिखित में से अग्रणी वैज्ञानिक 1890 के दशक में कई किलोमीटर की दूरी तक संकेतों को प्रसारित करने के लिए रेडियो तरंगों का इस्तेमाल किया इन्होंने। वो कौन थे? तो ध्यान रखना, इन्हें बोला जाता है, ये कौन थे? गुलिलियो, गुग्लिल्मो मार्कोनी, गुग्लिनो मार्कोनी, जिन्हें नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया। यदि हम इनकी बात करें तो 1909 में, 1909 में इन्हें फिजिक्स की फील्ड में नोबेल प्राइज दिया गया, नोबेल प्राइज दिया गया, प्राइज दिया गया, ध्यान रखिएगा। और यदि हम इसकी बात करें, इनकी बात करें तो बेसिकली ध्यान रखना, ये वायरलेस टेलीग्राम के लिए जाने जाते हैं। ये फेमस थे किसके लिए? तो वायरलेस, वायरलेस टेलीग्राम के लिए, टेलीग्राम के लिए, ठीक है, वायरलेस टेलीग्राम के लिए ये फेमस थे, अति अधिक प्रसिद्ध थे वायरलेस टेलीग्राम के लिए। इस पांचवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। पांचवें क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए। आइए जानते हैं अब हम अगले छठे क्वेश्चन को। सिक्स क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन। <clears throat> यहां क्या पूछा गया है छठे क्वेश्चन में? पंचवर्षीय योजनाओं के संदर्भ में पीसी महालनोबिस महालनोबिस के नाम की चर्चा क्यों की जाती है, कौन से फाइव ईयर प्लान में की जाती है? ही उन्होंने दूसरी पंचवर्षीय योजना के ढांचे की संकल्पना की थी, ये बिल्कुल सही है, ध्यान रखना। वे पहली नहीं, वे उन्होंने आर्थिक विकास नहीं, वे योजनाओं के अध्यक्ष थे नहीं, यो वे योजना आयोग के अध्यक्ष थे। प्लानिंग कमीशन के चेयरमैन कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. तो आप ध्यान रखना, ये जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी, second five year plan, second five year plan, दूसरी पंचवर्षीय योजना, फाइव ईयर प्लान, ये इसके मॉडल के रूप में जाने जाते हैं, मॉडल के रूप में जाने जाते हैं। और यदि हम बात करें तो मॉडल क्या बना? पीसी महालनोबिस। पीसी महालनोबिस को दूसरी पंचवर्षीय योजना का मॉडल बोला जाता है। दूसरी पंचवर्षीय योजना जिसमें हमने इंडस्ट्री को डेवलप करने का संकल्प लिया और ऑब्जेक्टिव बनाया इंडस्ट्री डेवलपमेंट। डेवलपमेंट ऑब्जेक्टिव हमने बनाया औद्योगिक क्षेत्र का विकास, इंडस्ट्री डेवलपमेंट। तो ये था सिक्स क्वेश्चन और इसका आंसर था ऑप्शन नंबर ए। आप देखते हैं हमारे सातवें क्वेश्चन को और सातवें क्वेश्चन का देखेंगे पहला आंसर। माइक्रो क्रेडिट और micro finance is a novel approach, novel approach to bank with poor. In this approach bank credit is extended to the poor through. सूक्ष्म ऋण या सूक्ष्म वित्त गरीबों के साथ बैंकिंग करने का एक नया दृष्टिकोण है। इस दृष्टिकोण में गरीबों को डैश के माध्यम से बैंक ऋण प्रदान करता है। बेसिकली स्पेशल या सेल्फ हेल्प ग्रुप, जिसे हम एसएचजी के नाम से जानते हैं, और इन्हें माइक्रो फाइनेंस के माध्यम से लोन दिया जाता है। माइक्रो फाइनेंस, ये एक्चुअली ऐसे छोटे-छोटे कंपनियां होती हैं, ऐसे छोटी-छोटी अनरजिस्टर्ड अनऑर्गेनाइज संगठन होते हैं जहां ये लोग आपस में मिलकर किसी चीज़ का निर्माण करते हैं और उस उद्योग को बढ़ाने के लिए बैंक इन्हें मदद करता है एसएचजी के नाम से। सेवंथ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हम देखेंगे हमारा आठवां क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन। तो भाई ये आठवां क्वेश्चन पूछता है हमारी जनगणना हमारा भविष्य, भारत की किस जनगणना का नारा था? जब भारत में सेंसस हुआ 2011 में, तो इसी का ये ऑब्जेक्टिव था, आवर सेंसस आवर फ्यूचर। और इस 2011 में जो हमारी पॉपुलेशन थी वो लगभग 121 करोड़ थी, जो वर्ल्ड का, वर्ल्ड का 17.5% थी। पूरे विश्व का 7.5% हिस्सा भारत में निवास करता था, भारत की पॉपुलेशन थी। आज यदि हम बात करें आज के इस दौर में, ये पॉपुलेशन बढ़कर 140 करोड़ के आसपास पहुंच गई। आज प्रेजेंट में या करंट की बात करें, वर्तमान की बात करें, तो ये लगभग 140 करोड़ के आसपास पहुंच गई है पॉपुलेशन। वो जब सेंसस होगा तो इसके बारे में हमें और बेहतर पता चलेगा। 2011 की जनगणना के आधार पर भारत जो है वर्ल्ड में 17.5% पॉपुलेशन लेकर बैठा हुआ था, जो कि 121 करोड़ की पॉपुलेशन रखा हुआ था। फिलहाल इस आठवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अब देखते हैं हम हमारे नाइन्थ क्वेश्चन को। किसी को कोई डाउट होगा आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। जामदा लोक नृत्य, जामदा लोक नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? जामदा लोक नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो झारखंड में, झारखंड में किया जाने वाला ये एक फेमस सुप्रसिद्ध लोक नृत्य है, जिसे हम क्या नाम देते हैं? जिसे हम नाम देते हैं जामदा, जामदा। इसके अलावा यदि मैं बात करूं कर्मा, या फिर मैं बात करूं, ध्यान रखना, छाऊ भी यहां पे परफॉर्म किया जाता है।
उड़ीसा, झारखंड और इनमें। तो ये कुछ फेमस डांस फॉर्म है जो आपको झारखंड में देखने को मिलते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा, नौवें क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसी प्रकार से अब हम देखते हैं हमारे दसवें क्वेश्चन को। दसवां क्वेश्चन जिसमें देखें क्या पूछा गया है, संसद ने संविधान के अनुसूचित जाति और जनजाति आदेश के द्वितीय संशोधन विधेयक द्वारा 2022 में पारित किया था, यह किस राज्य से संबंधित है? तो आप ध्यान रखना, अगर हम बात करें तो एक संशोधन जो किया गया था ये 1950 में जो एक्ट आया था उसके तहत किया गया था। I think अगर हम बात करें तो इसमें जो ये ऑप्शंस दिए हुए हैं ना, I think वो थोड़ा मिसमैच लग रहे हैं। शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि इसका आंसर क्या है, तमिलनाडु। ठीक है, तो एक बार हम देख लेंगे इस क्वेश्चन का आंसर I think Tamil Nadu है, ध्यान रखना। टेंथ क्वेश्चन है। इसके बाद हम देखते हैं इलेवंथ क्वेश्चन, ग्यारहवां क्वेश्चन। और इस ग्यारहवें क्वेश्चन की बात करें तो ये महाजनपद से पूछा गया है। महाजनपद कितने बनाए गए थे? तो 16 महाजनपद बनाए गए थे। और इस कैपिटल की बात करिए फिलहाल जो वजी महाजनपद है उसकी राजधानी क्या थी, उसकी कैपिटल क्या थी? वजी जो जनपद थी इसकी राजधानी, इसकी कैपिटल क्या थी? तो इसका आंसर क्या होगा, वैशाली या मिथिली, मिथिला। ये बेसिकली इस वजी जनपद की राजधानी थी। कौशल जनपद जो है ये अयोध्या से संबंधित था। पाटलिपुत्र संबंधित ये पटना से संबंधित था। तो इस प्रकार से ये जो जनपद हैं, महाजनपद यहाँ पे जो बनाए गए थे उन्हें हमने यहाँ पे डिफाइन किया आपको। फिलहाल इस ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला जो क्वेश्चन है वो है आपके सामने बारहवां क्वेश्चन। बारहवें क्वेश्चन में पूछा गया है यौगिक और उसके क्वथनांक का डैश के निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही हैं। आपसे पूछा गया क्या क्लोरोफॉर्म 334 केल्विन से रिप्रेजेंट करता है और जो मीथेन है ये 111 केल्विन को रिप्रेजेंट करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ये दोनों ही युग्म या दोनों ही जो मैच दिए हुए हैं वो क्या हैं, वो दोनों ही मैच यहाँ पे सही दिए गए हैं। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसीलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए। और इसके बाद अब हम देखते हैं हमारे अगले क्वेश्चन को, और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन भाई जो तेरहवां क्वेश्चन है यहाँ पे इसमें पूछा गया है which grand slam tournament was played between 17 to 30 January. भाई इस साल के आगमन आवागमन में सबसे पहला जो ग्रैंड स्लैम खेला जाता है, जो सबसे पहला ग्रैंड स्लैम खेला जाता है, उसे किस नाम से जाना जाता है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन के नाम से जाना जाता है। उसे किस नाम से जाना जाता है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन के नाम से जाना जाता है। इसका आंसर है चार। ये चारों के चारों जो हैं वो क्या है? ग्रैंड स्लैम, ग्रैंड स्लैम। और ये जो ग्रैंड स्लैम है ये कहाँ खेला जाता है? टेनिस में, टेनिस में, ठीक है। और इसमें यदि हम समझें तो ऑस्ट्रेलियन ओपन से सबसे पहले ग्रैंड स्लैम की शुरुआत होती है। सबसे पुराना जो ग्रैंड स्लैम है उसका नाम है विंबलडन। सबसे पुराना जो ग्रैंड स्लैम है उसका नाम है विंबलडन, सबसे पुराना, ध्यान रखना, ठीक है। इस थर्टीन क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। थर्टीन क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए। अगला जो हम क्वेश्चन देखेंगे वो है हमारा फोर्टीन यानी चौदहवां क्वेश्चन। फोर्टीन यानी चौदहवां question, which autonomous body was operationalized under the Ministry of Surface Transport in 1995? उन्नीस सौ पंचानवे में भूतल परिवहन मंत्रालय के तहत किस स्वायत्त निकाय का संचालन किया गया था? वो कौन सी स्वायत्त संचालन थी जिसका निकाय किया गया था? तो हम अगर इस क्वेश्चन का आंसर समझें तो वो क्या होगा? National highway authority of India, जिसे उन्नीस सौ पंचानवे में भूतल परिवहन की स्थापना के लिए बनाया गया था, ध्यान रखना, ठीक है। और ये जो एन एच ए आई है इसकी स्थापना, इसका एस्टैब्लिशमेंट 1995 में किया गया। इसका हेडक्वार्टर, इसका हेडक्वार्टर ये दिल्ली में स्थित है, दिल्ली में स्थित है। N H A I, National Highway Authority of India, जिसे हम डिफाइन करते हैं। तो हमें इस पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया और वो क्या था? एन एच ए आई। बाकी सेंटर फॉर रेलवे इंफॉर्मेशन या फिर Inland Waterway Authority of India, Border Road Organisation, ये आंसर्स नहीं है, इसमें पहला ही आंसर था इसका। फिफ्टीन क्वेश्चन, पंद्रहवां क्वेश्चन। तो भाई ये जो पंद्रहवां क्वेश्चन है ये क्या पूछता है यहाँ पे? तो ये पूछ रहा है the art of decoration called Pietra Dura become popular during whose reign. अलंग अल अलंकरण की कला जिसे पिएट्रो ड्यूरा कहा जाता है किसके शासनकाल में लोकप्रिय हुए थे? अलंकरण की कला, ध्यान रखना, अगर हम बात करें अलंकरण, अलंकरण, ये जो अलंकरण है इसकी जो कला है ये किसके काल में? तो शाहजहां के काल में, शाहजहां के कार्यकाल में। ये पांचवें मुगल एम्पायर थे, पांचवें मुगल सम्राट शाहजहां। ध्यान रखना, जिनके पिताजी थे कौन? इस क्वेश्चन का आंसर तो है शाहजहां। इनके फादर थे जहांगीर और जहांगीर के फादर थे अकबर। अकबर का बेटा जहांगीर, जहांगीर का बेटा शाहजहां। तीसरे मुगल एम्पायर थे अकबर, चौथे मुगल एम्पायर थे जहांगीर, जहांगीर के बाद पांचवें जो मुगल एम्पायर बने वो बने शाहजहां। शाहजहां का जो टाइम पीरियड है वो बहुत ही फी, क्यों? क्योंकि इनके दौरान में बहुत सारी इमारतें बनाई गई, बहुत सारी इमारतें बनाई गई इनके कार्यकाल में। <clears throat> इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा भाई? शाहजहां। और शाहजहां की बात की जाए तो शाहजहां का जो टाइम पीरियड है वो 1628 से सोलह तक का था, 1628 से सोलह तक का था। ठीक है, इस पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर था ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट हम देखते हैं 16 यानी सोलहवां क्वेश्चन। अब इस सोलहवें क्वेश्चन में देखें आपसे क्या पूछ लिया गया है। तो इस सोलहवें क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है India House revolutionary organisation was established by the Shyamji Krishna Varma in dash for the separate of Indian nationalism. Indian House की स्थापना जो कि एक क्रांतिकारी संगठन था श्यामजी कृष्ण वर्मा जी के द्वारा कहां पर की गई थी? ये स्थापना भारत के बाहर लंदन में की गई थी। क्रांतिकारी पहल के लिए लंदन में रह रहे भारतीय जो वहां जाकर एक शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं उनको एकत्र करना और उन्हें भारत के आज़ादी का महत्व समझाना, उसके बारे में उन्हें जागरूक करना, और इसके लिए श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडिया हाउस की स्थापना की, वो भी कहाँ? तो लंदन में। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा क्या भाई? सोलहवें क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी। यदि हम बात करें कब इसकी स्थापना की, ये नेशनल इंडियन हाउस की, इंडिया हाउस ये कहाँ पे की गई स्थापना? तो लंदन में। और ये कब की गई? तो 1905 में। 1905 में इसकी स्थापना की गई। ठीक है, तो अब अगर हम लोग बात करें तो नेक्स्ट है हमारा 17 क्वेश्चन, सत्रहवां क्वेश्चन। इस सत्रहवें क्वेश्चन में देखें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन ताजे पानी के तालाबों, झीलों और दलदलों में पाए जाने वाले जंतुओं का संघ है जिनमें चलने हेतु शुक और पैरापोडिया होती हैं। Which form, which from the following is a phylum of animals found in fresh water, ponds, lakes and swamps provide the city paradomia. <clears throat> तो बेसिकली इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? पोरीफेरा नहीं, तो इस क्वेश्चन का टीनोफोरा, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। एनिलिडा, ये जो एनिलिडा है ना, जैसे अगर हम बात करें केचुए की, केचुआ की, ये मिलेगा आपको लेक्स में, झीलों में और जोंक, ये सब किस प्रजाति में आते हैं? तो उस प्रजाति का नाम है एनेलिडा, एनेलिडा, एनेलिडा प्रजाति में ये सब आते हैं, एनेलिडा प्रजाति में ये सब आते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट हम देखेंगे 17 के बाद 18 क्वेश्चन, 18वां क्वेश्चन, 18वां क्वेश्चन, 18 क्वेश्चन। और इस 18 18वें क्वेश्चन में क्या पूछा गया है तो इसे समझेंगे हम। Vajira Chitrasen of Sri Lanka was conferred the Padma Shri award 2020 for which of the following. 2020 में श्रीलंका की वजीरा चित्रसेन को निम्नलिखित में से किसके लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया? पहला ऑप्शन दिया गया सामाजिक कार्यों के माध्यम से भारत श्रीलंका के संबंधों को बेहतर बनाने के लिए। दूसरा, एक्चुअली यहाँ ध्यान रखना ये क्लासिकल डांस फॉर्म के लिए रिलेट करता है, Lanka tie through Indian classical music, भारतीय शास्त्रीय संगीत के माध्यम से भारत और श्रीलंका के संबंधों को और ज़्यादा बेहतर बनाने की कोशिश की गई और इसके लिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। या फिर अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, भारतीय शास्त्रीय नृत्य के माध्यम से भारत श्रीलंका के संबंधों को बेहतर बनाने की कोशिश, भारतीय शास्त्रीय नृत्य से, ठीक है, किससे? नृत्य से, डांस से नहीं, सिंगिंग से नहीं, डांस से। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा अठारहवें का सी। एटीन्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी। इसके बाद देखते हैं हम नाइनटीन्थ क्वेश्चन को, उन्नीसवें क्वेश्चन को। उन्नीसवां क्वेश्चन क्या पूछा गया है इसे समझेंगे हम। इस उन्नीसवें क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को शुरू होने वाले 5 दिवसीय उत्सव लोकरंग का आयोजन किया जाता है? तो वो कौन सा राज्य है जहां पर लोकरंग उत्सव का आयोजन किया जाता है? तो ये मध्य प्रदेश में किया जाता है, मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में इसे कौन ऑर्गेनाइज करता है? तो आप ध्यान रखना इसे ऑर्गेनाइज किया जाता है आदिवासी लोक कला अकादमी द्वारा। आदिवासी लोक कला अकेदमी के द्वारा, कला अकेदमी। तो ये जो आदिवासी लोक कला अकेदमी है, कहाँ की? एमपी यानी मध्य प्रदेश की, उसके द्वारा एक उत्सव मनाया जाता है जिसे लोकरंग का नाम दिया जाता है, और यह उत्सव पांच दिवसीय होता है। पांच दिवसीय, पांच दिवस तक इस उत्सव, इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है, इस त्योहार को मनाया जाता है। नाइनटीन क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, option number A. Next है हमारा बीसवां क्वेश्चन, नेक्स्ट है हमारा बीसवां क्वेश्चन। तो भाई फॉलोइंग ऑफ these में से अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर क्या लगता है कमेंट करके बताएं। भारत के उपराष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? भारत का जो उपराष्ट्रपति है उसे किसके द्वारा उसके पद की शपथ दिलाई जाती है, कौन उसे शपथ ग्रहण करवाता है, बताएं भाई। <clears throat> तो आप ध्यान रखना, अगर आपने पढ़ा है तो एक है हमारा आर्टिकल, आर्टिकल 69 जो इस बात का उल्लेख करता है कि जो वाइस प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है, इसे गोपनीय तरीके से कौन ओथ दिलाता है? भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा, भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा यानी भारत के उपराष्ट्रपति के द्वारा, सॉरी भारत के राष्ट्रपति के द्वारा उपराष्ट्रपति को शपथ दिलाई जाती है। इस बीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या है? Option number D. Next हम देखते हैं ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन, इक्कीसवां क्वेश्चन। हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड जिसकी स्थापना 1967 में की गई, जिसका हेडक्वार्टर कोलकाता में स्थित है। यहां पूछा गया हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड, इसकी स्थापना किस वर्ष की गई? HCL, Hindustan copper limited, इसकी स्थापना 1967 में की गई।
और ये बेसिकली इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलकाता में। कोलकाता में इसका मुख्यालय कोलकाता में स्थित है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बनता है इक्कीसवें के बाद बाईसवां क्वेश्चन। अब देखिए इस बाईसवें क्वेश्चन में क्या पूछा गया आपसे। यहां पे पूछा गया है निम्नलिखित में से किस समिति ने भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने की सिफारिश की थी? मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने की सिफारिश की थी। वो कमेटी का नाम क्या था? स्वर्ण सिंह कमेटी। <clears throat> 1976 में स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा 1976 में स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा भारत का संशोधन कॉन्स्टिट्यूशन यानी बयालीसवां संशोधन, बयालीसवां संशोधन के द्वारा जो भारत के फंडामेंटल्स ड्यूटीज है, मौलिक कर्तव्य हैं, मौलिक कर्तव्य, इन्हें इसमें एड ऑन किया गया, शामिल किया गया। तो ये जो मौलिक कर्तव्य हैं, इस बाईसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। 1976 1976 में संविधान का बयालीसवां संशोधन किया गया और वहां पे भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया और जो कि स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा किया गया। इसे किसने रिकमेंड किया? तो स्वर्ण सिंह कमेटी ने रिकमेंड किया। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन जो हम देखने वाले हैं वो क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन, तेईसवां क्वेश्चन। तो भाई इस तेईसवें क्वेश्चन को देखें क्या पूछा गया इस तेईसवें क्वेश्चन में। In December 2022 India's pensions fund regulated and develop authorities, जिसे पीएफआरडीए के नाम से जाना जाता है, has recommended the federal government of to introduce a pension scheme like UK pension scheme for the country. दिसंबर 2022 में भारत के पेंशन निधि नियामक और विकास प्राधिकरण ने संघीय सरकार से देश के लिए यूके पेंशन योजना जैसी पेंशन योजना आरंभ करने की सिफारिश की, जिसे किसके लिए किया गया है? गिग वर्कर्स के लिए, जो डेली वर्कर्स होते हैं, जो डेली वर्कर्स होते हैं, a worker who work temporary, भाई ये वो वर्कर्स होते हैं जो टेम्परेरी काम करते हैं या फिर फ्रीलांसर्स के रूप में काम करते हैं। ध्यान रखना, वो वर्कर्स जो टेम्परेरी काम करते हैं, फ्रीलांसर्स के रूप में काम करते हैं, उन्हें हम नाम देते हैं गिग वर्कर्स, और उनके लिए ही ये पीएफ या पीएफआरडीए के द्वारा यूके पेंशन योजना जैसी पेंशन योजना आरंभ की सिफारिश की गई है। तो इस हमारे ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखते हैं हमारा ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन, और ये आज के सेशन का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है। तो अगर हम समझें यहाँ क्या पूछा गया है, नदियों और नहरों की कुल 31.2 हजार किलोमीटर की लंबाई, जो देश में नदियों और नहरों की कुल लंबाई का लगभग 17% है, के साथ कौन सा राज्य इस मामले में पहले स्थान पर है? सबसे ज्यादा नहरें नदियां किस राज्य में स्थित हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा यूपी, उत्तर प्रदेश। सबसे ज्यादा क्षेत्र नदियों और नहरों के द्वारा इकट्ठा या ध्यान रखना घेरा जाता है। कहाँ पे? तो यूपी में, <clears throat> उत्तर प्रदेश में। भाई देखो, हम यहाँ पे आपको एक चीज समझाते हैं। बेसिकली हम जो यहाँ डिस्कस कर रहे हैं वो क्या है, सीजीएल पीवाईक्यू, और ये जो पीवाईक्यू है ये टायर वन के लिए हम डिस्कस कर रहे हैं। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है 19 July 2023 का फोर्थ शिफ्ट, फोर्थ शिफ्ट का पेपर। ये क्लास डेली 9 AM पे स्टार्ट होती है, तो आप हमारे साथ डेली 9 बजे जुड़ें और इस सेशन का आनंद लें। ये पीवाईक्यू सेशन है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप जब किसी भी SSC के एग्जाम को फेस करेंगे उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है उन सभी स्टूडेंट के लिए। यह है हमारे सेशन का आज का लास्ट क्वेश्चन और इसका नंबर है क्वेश्चन नंबर 25। निम्नलिखित में से कौन सी शख्सियत वाद्य यंत्र, वो कौन सी शख्सियत है जो कौन से इंस्ट्रूमेंट को प्ले करती है? मैंडोलिन, मैंडोलिन इंस्ट्रूमेंट से जुड़ी हुई है। <clears throat> मैंडोलिन इंस्ट्रूमेंट से जुड़ी हुई है, उस शख्सियत का नाम आपको बताना है। तो उनका नाम है उप्पालापु श्रीनिवासन, जो कि जिन्हें 1998 में, 1998 में पद्म श्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा इन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। यू श्रीनिवासन, यू श्रीनिवास किस वाद्य यंत्र से संबंधित है, जिसका नाम क्या है? मैंडोलिन। मैंडोलिन वाद्य यंत्र से संबंधित है। यह था हमारे सेशन का लास्ट क्वेश्चन, 25वां क्वेश्चन। आज के इस सेशन में इतना ही था। आज हमने जो डिस्कस किया वो था हमारा 19 जुलाई का फोर्थ शिफ्ट। नेक्स्ट क्लास जो होगी उसमें हम एक नए शिफ्ट के साथ, नए से नए डेट और नए शिफ्ट के साथ हम आएंगे। बेसिकली हम जो सीजीएल है इसमें कितने तो 40 सेट्स को डिस्कस कर रहे हैं और ये 2023 में जो हमारा सीजीएल Tier- 1 का एग्जाम हुआ था उसके पीवाईक्यू को डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, आज के सेशन में इतना ही था। फिर मिलते हैं आपसे अगले दिन सेम टाइम यानी मॉर्निंग में 9 AM नए सेट के साथ, किसके तो सीजीएल Tier- 1 के। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।